हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपका फ्रेंड Namish Nigotia Advocate और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Legal Advice For Every One. दोस्तों, अनेक बार आपके अधिवक्ता साहब का ये मैसेज आता है कि न्यायालय ने आप पर Cost या हर्जा आरोपित कर दिया है। वो प्लेंटिफ भी हो सकता है या डिफेंडेंट भी हो सकता है। तो न्यायालय कब कब और किन किन परिस्थितियों में आप पर Cost या हर्जा during the pendency of the suit लगाती है, आज के इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैं निवेदन करूं कि यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और यदि आपको मेरे वीडियोस पसंद आए तो उनको लाइक और शेयर जरूर कीजिए। दोस्तों, अनेक बार ऐसा होता है कि सिविल सूट के दौरान माननीय न्यायालय आप पर Cost लगा देती है क्योंकि आप उनके ऑर्डर्स की कंप्लायंस नहीं करते हैं या अननेसेसरी डिले करते हैं या न्यायिक प्रक्रिया का अनड्यू एडवांटेज उठाना चाहते हैं। तो इसका क्या कानून है? तो Section 35 B of the code of civil procedure इस बारे में बताता है, वो मैं पढ़ना चाहूंगा। Section 35 B कहता है cost for causing delay if any on any date fixed for the hearing of a suit or for taking any step therein, a party to the suit, a party मतलब कोई भी party, fails to take the step which he was required by or under this court to take that date or obtains an adjournment for taking such step or for producing evidence or on any other ground, the court may, for reasons to be recorded, make an order requiring such party to pay to the other party such cost as would, in the opinion of the court, be reasonably sufficient to reimburse the other party in respect of the expenses incurred by him in attending the court on that date, and payment of such cost on the date next following the date of such order shall be a condition precedent to the further prosecution of. A है the suit by the plaintiff where the plaintiff was ordered to pay such cost, by the defense where the defendant was ordered to pay such cost. इसका क्या मतलब हुआ दोस्तों? इसका ये मतलब हुआ कि जब कोई भी कोर्ट ऑर्डर करता है और कोई पार्टी उस ऑर्डर की कंप्लायंस नहीं करती है या किसी बहाना बना करके उस ऑर्डर की कंप्लायंस के लिए एडजॉर्नमेंट सीक करती है, इससे न्यायालय का समय खराब होता है या दूसरी पार्टी का समय खराब होता है या विटनेस का समय खराब होता है, तो न्यायालय उस पार्टी पर, चाहे वो प्लेंटिफ हो चाहे वो डिफेंडेंट हो, ऐसा हर्जा या Cost लगा सकती है जो माननीय न्यायालय की नजर में दूसरी पार्टी को रीजनेबली कंपनसेट करने के लिए उचित हो। वो कितनी होनी चाहिए इसका निर्णय न्यायालय करता है। जैसे मान लीजिए कोई विटनेस आ रहा है, किसी दूसरे शहर से आ रहा है, वो अपनी नौकरी छोड़ करके आ रहा है, तो उसको नौकरी का हर्जा खर्चा कितना होगा, काम धंधे का हर्जा खर्चा कितना होगा, आने जाने में उसके समय और किराया कितना लगेगा, इन सब परिस्थितियों को देखते हुए न्यायालय दूसरी पार्टी पर Cost लगा सकती है, या ये देखते हुए कि ये पार्टी अपने पक्षकार को फायदा दिलाने के लिए अननेसेसरी डिले कर रहा है तो न्यायालय Cost आरोपित कर सकती है।
और ये इसका तय न्यायालय वक्त और परिस्थितियों के अनुसार करती है। अब हम ये देखें कि किन-किन कारणों से माननीय न्यायालय Cost किसी पक्षकार पर आरोपित कर सकती है। तो वो कारण हो सकते हैं टेकिंग अननेसेसरी एडजॉर्नमेंट। कोई पक्षकार को लाभ दिलाने के लिए कोई पार्टी अननेसेसरी का एडजॉर्नमेंट लेती है, उसको मौके दे दिए गए फिर भी वो अगली तारीख लेना चाहती है, फिर न्यायालय से रिक्वेस्ट करती है कि एक और मौका दे दीजिए, अंतिम मौका देने के पश्चात भी वो रिक्वेस्ट करती है तो न्यायालय Cost लगा देती है। फिर होता है, होता है कि कोई कंप्लायंस नहीं करने से, मान लीजिए न्यायालय ने कोई ऑर्डर दिया कि आप अमुक डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस कीजिए या आप एफिडेविट पेश कीजिए या कोई भी ऑर्डर दिया कि आप उसकी कंप्लायंस एक रीजनेबल टाइम में कीजिए, लेकिन आप उसकी कंप्लायंस नहीं करते हैं और एडजॉर्नमेंट सीक करते रहते हैं तो न्यायालय Cost लगाती है, क्योंकि ऐसा ना करने से दूसरी पार्टी को हर्जा खर्चा हो रहा है और वो सफर कर रहा है। तो इन परिस्थितियों को देखते हुए न्यायालय उस पक्षकार पर जो कोर्ट के ऑर्डर्स की कंप्लायंस समय रहते नहीं करते हैं Cost लगा देती है। फिर एक और कारण होता है आप एविडेंस को प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं और दूसरी पक्षकार का हर्जा खर्चा हो रहा है, समय खराब हो रहा है और अननेसेसरी कोर्ट का भी समय खराब हो रहा है, तो आपको गवाही पेश ना करने के कारण भी न्यायालय हर्जा खर्चा लगा देता है। फिर न्यायालय कहता है कि किसी एक पक्षकार ने कोई एप्लीकेशन दी, लेकिन आपने यदि उसका रिप्लाई समय पर पेश नहीं किया और मात्र एक छोटी सी एप्लीकेशन के लिए भी कई एडजॉर्नमेंट ले ली तो न्यायालय Cost लगा सकता है। फिर है कि आप आर्ग्यूमेंट्स नहीं कर रहे हैं, कोर्ट बार-बार कह रही है कि आप आर्ग्यूमेंट्स कीजिए लेकिन आप आर्ग्यूमेंट्स नहीं कर रहे हैं, तो न्यायालय Cost लगा सकता है। और कोई डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस करने के लिए कोर्ट का ऑर्डर है कि आप देखिए ऐसा, अ, डॉक्यूमेंट जो है कोर्ट के, अ, मतानुसार बहुत आवश्यक है कि आप न्यायालय में प्रस्तुत करें ताकि केस का एडजुडिकेशन हो सके, परंतु आप उस डॉक्यूमेंट को विथहेल्ड कर रहे हैं और बार-बार ऑर्डर करने के बाद भी, बार-बार कहने के बाद भी आप उस डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं और कोर्ट का वक्त अननेसेसरी जायर हो रहा है, खराब हो रहा है, तो माननीय न्यायालय रीजनेबली Cost लगा सकता है जिससे दूसरी पार्टी को कंपनसेट कर सके। अब एक क्वेश्चन उठता है कि जो Cost माननीय न्यायालय ने लगाई है, जिसको हर्जा भी बोलते हैं, यदि वो पेड नहीं करी तो क्या होगा? तो क्या सूट डिसमिस हो जाएगा, क्या डिफेंस खत्म हो जाएगा? तो इसका जवाब माननीय उच्चतम न्यायालय ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़े महत्वपूर्ण जजमेंट में दिया। केस का नाम है Manohar Singh versus D S Sharma. ये सिविल अपील नंबर 7554/2009 में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो वर्डिक्ट कहे वो ये थे कि the above provision clearly demonstrate that under the scheme of C P C a suit can not be dismissed for non payment of cost.
Non payment of cost result in forfeiture of the right to further prosecution the suit और defence as the case may be. इसका क्या मतलब हुआ? इसका ये मतलब हुआ कि सूट डिसमिस नहीं होता नॉन पेमेंट ऑफ Cost से, लेकिन फर्दर राइट्स प्रोसिक्यूट करने के, यदि प्लेंटिफ है और या फिर वो डिफेंडेंट है तो डिफेंस करने के फर्दर राइट्स खत्म हो जाते हैं, पर सूट डिसमिस नहीं होता। अब एक क्वेश्चन उठता है कि जब आपको ये कहा जाए कि Cost जमा कराइए तो आपको क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। तो सबसे पहले तो आपको माननीय न्यायालय का वो ऑर्डर देखना चाहिए कि उसमें कितनी Cost लिखी हुई है। ऐसा नहीं कि आपके वकील साहब के किसी क्लर्क ने, मुंशी ने, स्टाफ ने कहा कि पाँच हजार, दस हजार, बीस हजार रुपए Cost लग गई है, आप जमा करा दीजिए। आप उनसे निवेदन कीजिए कि हमें वो ऑर्डर शीट दिखाइए जिसमें Cost लगी है। फिर कोर्ट ने किस प्रकार से जमा कराने को कहा है, कोर्ट ने लीगल एड में जमा कराने को कहा है या विपक्षी पार्टी को अदा करने के लिए कहा है। यदि विपक्षी पार्टी को अदा करने के लिए कहा है तो आप विपक्षी पार्टी का सही नाम मालूम कीजिए जिसके नाम पर आप डिमांड ड्राफ्ट बनवा सकें। यदि आप कैश मोड से पेमेंट करना चाहते हैं तो कैश मोड आपकी उपस्थिति में या आपके अधिवक्ता साहब की उपस्थिति में ही विपक्षी पार्टी को दीजिए और ऑर्डर शीट पर उनसे रिसीविंग जरूर लीजिए। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि विपक्षी पार्टी एवं उसके अधिवक्ता साहब से ऑर्डर शीट पर उस Cost की रिसीविंग जरूर ले, वरना कई बार ऐसा होता है कि आपने Cost का पेमेंट भी कर दिया विपक्षी अधिवक्ता को और ऑर्डर शीट पर साइन भी नहीं हुए, तो फिर माननीय न्यायालय का ऑब्जेक्शन आता है कि आपने ऑर्डर शीट अदा नहीं करी। तो इस विश्वास में बिल्कुल नहीं रहना है। यदि माननीय न्यायालय Cost आरोपित करती है तो आप विपक्षी पार्टी को के नाम से डिमांड ड्राफ्ट बना के देते हैं या कैश जमा कराते हैं, तो विपक्षी पार्टी के अधिवक्ता साहब की या विपक्षी पार्टी की रिसीविंग ऑर्डर शीट पर जरूर लीजिए, या मीमो और एप्लीकेशन के थ्रू यदि आप, आप जमा करवाते हैं तो उस पर आप रिसीविंग लीजिए, रिसीव्ड Cost ये लिखवाइए, साइन करवाइए, डेट डलवाइए और उसके बाद ही Cost का पेमेंट कीजिए। एक और बात का ध्यान रखिए कि उस Cost का पेमेंट जहां पर हुआ है उस ऑर्डर शीट की आप सर्टिफाइड कॉपी जरूर लें। अनेक बार ऐसा होता है कि बाद में वो ध्यान नहीं रहता और किसी फर्दर प्रोसीडिंग में ऑब्जेक्शन आता है तो वो आप सर्टिफाइड कॉपी को प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो इस प्रकार माननीय न्यायालय के आदेश की पालना करते हुए Cost को डिपॉजिट कराना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि Cost का ऑर्डर तुरंत कंप्लायंस हो जाए ताकि फर्दर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आए। आज का वीडियो इतना ही, धन्यवाद। Thank you friends.